राधा और कृष्ण हमेशा से एक दूसरे के पूरक रहे हैं और एक ऐसे आत्मिक प्रेम की मिसाल है जो भौतिक सुखों से बहुत परे है यू तो राधा कृष्ण का प्रेम अनादी काल से चला रहा है पर द्वापर युग में जब भगवान नारायन ने कृष्ण रूपी अवतार लिया तो संसार को प्रेम का सही अर्थ समझाने के लिए कृष्ण की ही अंच राधा ने यमुना के निकट रावल ग्राम में व्रि राधा को क्रिष्ण के विरह का सामना करना पड़ता है और क्रिष्ण क्यों अपनी प्रिय बासुरी को तोड़ देते हैं इन सब सवालों के जवाब हम इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों कहा जाता है कि राधा जन्म से अंधी थी और स्वर्ग लोग से ये वचन लेकर ही प्रित्वी लोग आई थी कि जब श्री कृष्ण की प्रिथम द्रिष्टी उन पर पड़ेगी तब ही वो संपूर्ण जगत को देखेंगी अन्य था नहीं तो देखा आपने कैसे शुरुआत से ही दोनों एक दूसरे से जुड़े रहे हैं बच्पन से ही कृष्ण अपनी लीलाओं और बासुरी की मधुर धुन से पूरे बरसाना वासियों का मन मोहित करते रहते हैं और राधा और कृष्ण तो आठ साल की उम्र से ही अपने प्रेम का आनन लेने लगे थे श्री कृष्ण को अपने जीवन में राधा और बासुरी दो ही सबसे प्रिय थे जो आपस में एक दूसरे से गहराई से जुड़े थे जब भी श्री कृष्ण बासूरी बजाते राधा उनके पास दोड़ी चली आती और घंटो बासूरी की धुन में मगन रहती जो उनके प्रेम को और बढ़ाता गया वो यमुना नदी के तट पर बैठ कर घंटो समय व्यतीत करते थे पर उनका ये सुखद समय कुछ ही वर्षो का था क्यूकि जैसे कृष्ण के मामा कंस को उनके व्रंदावन में होने का पता चला उसने तुरंथ ही कृष्ण को मथुरा में युद्ध का निमंतरन दे दिया जि कि कृष्ण अब व्रंदावन वापिस कभी नहीं आ पाएंगे और बहुत समय तक एक दूसरे से मिल भी नहीं पाएंगे तो इसलिए मतुरा जाने से पहले राधा ने कृष्ण से दो वचन लिये पहला वचन था कि राधा के रिदय में हमेशा केवल कानहा का वास रहेगा और दूसरे वचन के अनुसार मृत्यू से पहले उन्हें कानहा के दर्शन होंगे परन्तु इन वचनों को देने के बाद श्री कृष्ण को पता था कि राधा उनके विरह में बहुत विलाप करेंगी तो राधा हमेशा खोश रहे इसके लिए श्री कृष्ण ने भी राधा बहुत कम ही मिलता है इसके बाद कृष्ण ने मतुरा जाकर कंस का वध किया और अपने माता पिता देव की वासुदेव को मुक्त कराया और फिर उन्होंने मतुरा से आगे बढ़कर प्रजा की रक्षा के लिए द्वारका नगरी की स्थापना की जिसके बाद से उन्हें द से प्रिय पत्नी थी और केवल कृष्ण की च्षवी को देख कर ही उन्हें अपने मन में बसा लिया था और कृष्ण से विवाह के लिए वो अपने भाई रुकमी के विरुध भी चली गई थी प्रेम पत्र के माध्यम से कृष्ण को बुला कर और कृष्ण के साथ भाग नगरी में सुख पूर्वक अपना जीवन व्यतीत किया और कृष्ण भी अपने दैवीय कारियों में लीन हो गए दोस्तो आज कल तो हम भौतिक विवाह को ही सच्चे प्रेम का माध्यम मानते हैं पर राधा और कृष्ण तो एक ऐसी मिसाल है जिन्होंने तो कभी विवाह ह बहुत सी अलग-अलग कताएं हैं और उनमें से एक प्रच्रित कहानी ये है कि श्री कृष्ण कभी-कभी सोते ही राधे श्री राधे बोल पड़ते थे जो श्री कृष्ण की रानियों को अच्छा नहीं लगता था तो एक बार रुकमिणी ने श्री कृष्ण से कहा कि है प कुछ लेते हुए भी जाना जिसके बाद रुकमिणी राधा जी के लिए बहुत गर्म दूद ले जाती है और राधा के महल के द्वार पर पहुंचती है जहां वो तेज और ओजवान स्त्री को खड़ा देखती है तो उनसे पूछती है कि क्या आप ही राधा हो तो वो कहती है नहीं मैं राधा नहीं उनकी सेवी का हूँ राधा रानी तो साथ द्वार के अंदर मिलेंगी तो रुकमिणी जी एक दो करके ऐसे सभी द्वारों को पार करती जाती है दोस्तों जब वो राधा रानी के कक्ष में पहुंचती है तो उन्हें पता चलता है कि राधा कई र जाती है और कहती है कि कृष्ण ने आज मुझसे मिलने के लिए किसी को भेजा है। जब रात्री के समय रुकमिनी श्री कृष्ण के पैर दबाती हैं तो देखती हैं कि उनके पैरों में छाले पड़े हुए हैं। तब फिर रुकमिनी को राधा और कृष्ण के प्रेम की पराकाष्ठा का पता चलता है कि प्रेम शरीर से नहीं आत्मा से होता है। जो हमेशा राधा के रिदय में कृष्ण के चरण कमल के रूप में विराजमान रहता है। एक कथा में आता है कि ब्रम्हा जी ने प्रत्वी लोक आकर व्रंदावन में पहले राधा और कृष्ण का वेवाह करवाया था। पर इसके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है। राधा भी व्रंदावन में कृष्ण की भक्ती के साथ अपना जीवन व्यतीत करने लगती है। और कहा जाता है कि यादव पुत्र अभिमन्यू या आयन से उनका वेवाह भी हो जाता है। पर अभिमन्यू को महर्शी दधीची का श्राप था कि अगर वो राधा को छुएगा तो भस्म हो जाएगा। इस प्रकार राधा विवा के पश्चाद भी कृष्ण के प्रेम से स्वतंत्रता पूर्वक जुड़ी रहती है। बहुत वर्शों बाद जब राधा अपना वैवाहिक जीवन बहुत अच्छे से निभालेती हैं, वो समस्त जिम्मेदारियों से मुक्त हो जाती हैं, तो फिर वो कृष्ण के पास दवारका आती हैं। जिससे राधा महल में काम करने के साथ साथ समय मिलने पर कृष्ण की भक्ती और उनसे प्रेम पूर्वक बाते कर सकती थी। परन्तु कृष्ण तो अब अपने राजपाट वा अन्यकारियों में व्यस्त रहते थे। दूसरी और राधा अपने पुराने कृष्ण को ही मिलना हो जाए। इसी डर से राधा ने चुपचाप तरीके से राजपवन और द्वार का नगरी भी छोड़ दी। सामने एक ही इच्छा प्रकट की थी कि वो अपने जीवन के अंतिंक शणों में कृष्ण का वही रूप देखना चाहती है जैसा वो व्रंदावन में देखा करती थी। वो उन्हें वही बासूरी की मीठी धुन बजाते हुए सुनना चाहती है। दोस्तों राधा का बस इत सारा बह रही थी। इतना ही नहीं बासूरी की मीठी धुन सुनते सुनते ही माता राधा ने उनके सामने प्रांट त्याग दिये। जिसके बाद उनकी मृत्यू से कृष्ण इतने विचलित हो गए थे कि उन्होंने अपनी प्रीय बासूरी को वहीं तोड़कर फैक दिया थ इसलिए राधा की मृत्यू के पश्चात कृष्ण ने अपने शेश जीवन में बासूरी तो क्या किसी अन्यवाध्यय यंत्र को हाथ भी नहीं लगाया। दोस्तों राधा और कृष्ण की प्रेम कहानी के लिए कहा भी जाता है।